Hello friends, welcome to my channel competition will जैसा कि आज UGC NEPJRF December 2020 का जो exam हुआ था subject philosophy का तो आज हम आपको philosophy subject की expected cutoff के बारे में बताने वाले हैं तो expected cutoff जानने से पहले हम कुछ previous year की जो cutoffs हैं जो exam हुए थे उनकी cutoffs को देख लेते हैं, जान लेते हैं तो आपको मैं सबसे पहले बता दूँ कि जितना भी data आपके सामने लिख रखा है ये Sara का Sara NTA UGC के official website से लिया गया है और जितना भी data दे रखा गया है ये Sara का Sara किसमें हैं? percentage में दिया गया है तो माल निजे कि हम percentage में कैसे हैं? मारे तो marks आते हैं हम percentage में कैसे पता करेंगे तो यह माल लिचे जैसे मेरा exam हुआ है और मेरे marks आये है 180 out of 300 means मेरे 300 में 180 marks आये मतलब जितने marks आये हैं उसे उपर रखना है और denominator में जितने में से आये हैं उसे नीचे रखना है और क्या कर देना है 100 का multiply कर देना तो 0000 एक cancel हो जाएगा 3 से divide कर दें कितना आ जाएगा 60 मतलब cutoff के according जो मेरे marks है वो कितने है 60 है तो चलिए अब देखते हैं कि June 2020 में cutoff क्या गई थी तो जो उपर वाली लाइन है यह JRF की है जो नीचे है यह किसकी है तो JRF के बारे हम पहले जान लेते हैं कि 72 जो गई थी वो गई थी अन्रिजर्व के लिए 68.67 गई थी EWS के लिए 66.67 गई थी OBC के लिए 62.67 गई थी SC के लिए और 55.33 गई थी ST वालों के लिए फिर 63.33 गई थी अन्रिजर्व के लिए 58.67 गई थी EWS के लिए 57.33 गई थी OBC के लिए और 55.33 गई थी SC के लिए और 47.33 गई थी ST वालों के लिए तो यह आपकी कटाफ गई थी June 2020 में JRF और NET के लिए तो अब हम आपके सामने लादे हैं December 2020 की जो expected कटाफ है हमारी वो क्या है तो यह जो कटाफ है यह JRF की है यह NET की है और यह कटाफ हमने आपको expected यह निकाल के दिखा रहे हैं यह हमने student review और previous year के according गई कटाफ के हिसाब से बनाई है तो देख लेते हैं JRF में जो unreserved के लिए जाने चाहिए वो 70 से 75 जाने चाहिए और EWS के लिए 65 से 70 तक जाने चाहिए और 63 से 68 OBC के लिए जाने चाहिए 60 से 65 SC वालों की जाने चाहिए और 56 से 61 ST वालों की जाने चाहिए यह हो गई JRF की और अगर NET की देखे तो NET में 60 से 65 जानी चाहिए Unreserve की 55 से 60 जानी चाहिए EWS की 51 से 56 जानी चाहिए OBC की और 51 से 56 जानी चाहिए SC वालो की और 48 से 52 जानी चाहिए ST वालो की तो यह हमारी expected cutoff है जो हमने student review और previous year के according जितने भी cutoffs आये हैं तो अगर जितने भी बचे हमारी वीडियो देख रहे हैं वो हमारी comment section में जाकर अपनी expected cutoff को लेकर अपना review दे सकते हैं और दे सकते क्या हैं जरूर दें जिससे क्या होगा हम आपके भी review को मिला कर हम आगे आपको एक highly expected cutoff प्रोवाइड करा पाएंगे और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक like, subscribe, share नहीं किया है तो जरूर करें Thank you